Welcome to my YouTube channel. कैसे हैं सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। तो आज मैं दो कलर के साथ और सिलाइयों के साथ एक बहुत ही इजी सा पैटर्न बना रही हूँ और इसको बनाने के लिए जो फंदे डाले हैं मैंने वो सिक्स के मल्टीपल में डाले हैं, माइनस वन कर दिया है। और इसकी जो फर्स्ट रो है उसका पहला फंदा मैंने स्किप कर लिया है और आगे जो पांच फंदे हैं उनकी बुनाई कर ली है। और ये जो रो है मेरी राइट साइड की रो है, इसको आप बॉर्डर के बाद भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो बॉर्डर के बाद ये आपकी फर्स्ट रो होगी। और इस तरह से पहला फंदा स्किप करके पांच फंदों की बुनाई करके उसके बाद जो हमारा छठा फंदा है उसमें मैं दूसरा कलर यूज़ कर रही हूँ, ब्लैक कलर। और फिर उसके बाद फिर से जो हमारा बेस कलर है उसी के साथ मैं पांच फंदों की बुनाई कर रही हूँ। पांच फंदों की बुनाई करने के बाद फिर से एक फंदा ब्लैक कलर का और आगे फिर से पांच फंदे जो हैं वो बेस कलर के होंगे। और उसके बाद फिर से अगला फंदा ब्लैक कलर का। और इसी तरह से हमने इस पूरी की पूरी लाइन को कंप्लीट करना है। मतलब जो पहला फंदा है वो स्किप करना है, फिर पांच फंदे बेस कलर के और एक फंदा ब्लैक कलर का, फिर पांच बेस के एक फंदा ब्लैक कलर का, फिर पांच बेस के एक फंदा ब्लैक कलर का। और जो लास्ट में एक फंदा ब्लैक कलर लेने के बाद हमारे पांच फंदे आएंगे वो बेस कलर के, और साथ में एक फंदा मैंने एक्स्ट्रा लिया हुआ है वो भी बुनाई होगा, मतलब लास्ट में छः फंदे। और जो इससे अगली वाली रो है उसमें पहला फंदा स्किप, फिर अगले फंदे की बुनाई, उससे अगले की बुनाई, और इस तरह से पांच फंदों की मतलब स्किप किए हुए के साथ पांच फंदे आ जाएंगे हमारे बेस कलर के। और यहाँ पे हमारे तीन फंदे जो हैं वो ब्लैक कलर के, जो बीच वाला है उसके साइड साइड वाले जो बेस कलर के फंदे हैं वो भी हमने ब्लैक कलर के साथ बना देने हैं। आगे फिर तीन फंदे जो हैं बेस कलर के, और फिर हमारे आगे तीन फंदे जो हैं वो ब्लैक कलर के। फिर से आगे जो हैं तीन फंदे बेस कलर के और आगे तीन फंदे जो हैं वो ब्लैक कलर के।
आगे फिर से तीन फंदे बेस कलर के। और इसी तरह से हमने इस रो को भी कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पे हमारे तीन फंदे ब्लैक कलर के और तीन फंदे जो हैं ये बेस कलर जो हमने लगाया हुआ है उसके आ जाएंगे। और जो लास्ट में हमारे जितने फंदे बचे हैं उनको हम बुनाई कर लेंगे। जो फंदा स्किप करना है उसके साथ हमारे यहाँ पांच फंदे बचे हैं। उससे जो अगली वाली रो है हमारी थर्ड रो, इसमें हमने पहला फंदा स्किप करना है और फिर दोबारा हमने पांच फंदों की बुनाई कर लेनी है। जो ब्लैक वाला है इसको भी बुनाई कर लेना है और जो बीच वाला है उसको ब्लैक बनाना है। फिर से आगे हमने पांच फंदों की बुनाई बेस कलर के साथ कर लेनी है। मतलब जैसे हमने फर्स्ट रो में किया था वैसे ही हो जाएगा ये फिर से कि जो फंदा हमने ब्लैक कलर का एक लिया था वही हमने फिर से वैसे ही लेना है और जो बाकी है हमारा जो बेस कलर का है उसके पांच फंदे बना लेने हैं। तो इसी तरह से हमने इस पूरी की पूरी रो को कंप्लीट कर लेना है। और इसी रो के साथ हमारा ये डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो जाता है। तो ये बहुत ही इजी है बनाने में और कोई भी इसको बड़ी आसानी से बना सकता है। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट रो है उसमें फिर से हम इस डिज़ाइन को डालेंगे पर बीच में डालेंगे। ये जो हमारा ब्लैक कलर का फंदा है, दो फंदे इस साइड से लेंगे हम और दो फंदे उस साइड से, मतलब ये टोटल ब्लैक के साथ मिला के हमारे पांच हो जाएंगे। और जो हमारे अगला फंदा होगा वो ब्लैक कलर का बनेगा और ये जो तीन फंदे हैं ये हमारे बेस कलर के होंगे। तो आइए बना के देखते हैं। तीन फंदे बेस कलर के, फिर जो अगला फंदा है वो हमारा ब्लैक कलर का हो जाएगा। और इसके बाद फिर से जैसे हमने फर्स्ट रो में किया था, अगले पांच फंदे जो हैं हमारे बेस कलर के साथ बनेंगे। इसमें बीच में हमारा ब्लैक कलर का फंदा भी आ जाएगा। और पांच फंदों के बाद फिर से अगला फंदा हमारा ब्लैक कलर का होगा और उसके बाद फिर से वही प्रोसीजर है कि पांच फंदे हमारे बेस कलर के होंगे और एक फंदा जो है हमारा ब्लैक कलर का होगा। तो इसी तरह से हमने इस पूरी की पूरी रो को कंप्लीट कर लेना है।
लास्ट में हमारे ये तीन फंदे बेस कलर के बच जाएंगे। अब इससे अगली वाली रो जो है वो बिल्कुल हमारी सेकंड रो की तरह होगी कि हमने जो ब्लैक कलर है उसके साथ लगते हुए फंदे को भी हमने ब्लैक कलर का बना लेना है। मतलब हमने तीन फंदे जो हैं ब्लैक कलर के अब लेने हैं। उसके बाद अगले जो तीन फंदे हैं वो हमारे बेस कलर के साथ आ जाएंगे। फिर से उससे अगले तीन फंदे हमारे ब्लैक कलर के साथ आ जाएंगे। उससे आगे तीन फंदे बेस कलर के साथ, जैसे हमने सेकंड रो में किया था कि तीन फंदे हमारे बेस कलर के थे और तीन फंदे हमारे ब्लैक कलर के थे, तो इसी तरह से हमने इस रो को कंप्लीट कर लेना है। इस रो को कंप्लीट करने के बाद हमारी अगली जो रो होगी वो हमारी थर्ड रो की तरह होगी कि अब हमने पांच फंदे जो हैं वो आ, बेस कलर के लेने हैं और जो बीच वाला एक फंदा जो है वो ब्लैक कलर का लेना है। और इसी तरह से हमने इस पूरी की पूरी रो को कंप्लीट कर लेना है। इसको मैं थोड़ा फास्ट कर रही हूँ क्योंकि जैसे हमने थर्ड रो बनाई है वैसे ही ये रो बनेगी, तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैंने इसको थोड़ा फास्ट कर दिया है। तो इस रो को कंप्लीट करने के बाद जो हमारी नेक्स्ट रो होगी वो बिल्कुल सेम है जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी वैसे ही होगी। आ, इसमें जो हमने पहले एक फंदा स्किप करके पांच फंदों की बुनाई की थी बेस कलर के साथ, वैसे ही हम आ, कर लेंगे। और जिस फंदे को हमने सिक्स फंदे को हमने लिया था ब्लैक कलर के साथ, तो उसको हम ब्लैक कलर के साथ बनाएंगे। तो इसी तरह से इस डिज़ाइन को रिपीट करते जाएंगे और हमारा ये पूरा डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा। तो आपने देख लिया कि ये कितना इजी है बनाने में, और जो स्टार्टिंग में निटिंग सीख रहे हैं उनके लिए तो ये आसान हो जाएगा बनाना। तो मैं थोड़ा सा बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि ये बनकर कैसे तैयार होता है।
तो ये पैटर्न मैंने बना के तैयार किया है और इस तरह से ये स्टार की तरह दिखता है। तो इसको आप किसी भी बेबी स्वेटर में या लेडीज़ कार्डिगन में या जेंट्स स्वेटर में भी यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये डिज़ाइन बहुत पसंद आया होगा। तो मेरी इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन बटन पर भी क्लिक कर दीजिए। और वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।